Hello everyone, मेरा नाम राजीव है and welcome to this video. So Java language की सीरीज़ में हमारा नेक्स्ट वीडियो है। इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि हम BufferedReader class से user input कैसे ले सकते हैं। सो लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि हम स्कैनर क्लास से कैसे user input लेंगे। अब हम लोग देखने वाले हैं कि जो हमारा BufferedReader class है, B U F F E R E D, buffered reader, R E A D E R. So buffered reader और इसके अलावा एक और क्लास है input stream reader, input stream reader. So input stream reader क्या करता है, स्ट्रीम क्रिएट करता है, और बफर रीडर क्या करता है, एक टेम्परेरी मेमोरी की तरह वर्क करता है, बफर का वर्क करता है। तो इन दोनों के बारे में डिटेल में पूरा यहाँ पे टेक्निकल डिटेल में नहीं जाऊंगा because अभी वो आउट ऑफ कोर्स है, उसको हम लोग आने वाले वीडियोस में जब मैं स्ट्रीम पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा, ठीक है। तो आज हम लोग user input देखने वाले हैं BufferedReader और इनपुट स्ट्रीम रीडर क्लास की हेल्प से। सो ये दोनों क्लास जिस पैकेज के अंदर आते हैं उस पैकेज का नाम है आईओ, ओके। और हम BufferedReader class के दो मेथड का यहाँ पे यूज करने हैं, करने वाले हैं user input लेने के लिए। पहले मेथड का नाम है read line, R E A D and line, line का एल अपर केस में होगा। एंड दूसरा मेथड है रीड लाइन, जो भी डेटा रीड करता है उसे स्ट्रिंग फॉर्म में रीड करता है, तो उसको अगर इंटीजर में हमें कन्वर्ट करना है तो उसके लिए हम जिस फंक्शन का यूज करेंगे उसका नाम है integer dot parse I N T, parse I N T. और अगर रीड लाइन ने जो नंबर इनपुट लिया है अगर वो पॉइंट वाला नंबर है तो ऑब्वियस सी बात वो स्ट्रिंग फॉर्म में होगा, तो अगर उसको हमें डबल फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए फंक्शन है डबल डॉट पार्स डबल। अगर उसी तरीके से हमें फ्लोट में कन्वर्ट करना हुआ तो फ्लोट डॉट पार्स फ्लोट, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर BufferedReader class का यूज करना है तो किस पैकेज में है, आईओ पैकेज में, तो हमें आईओ पैकेज को इंपोर्ट करना होगा। So import java dot I O dot asterisk. अब लास्ट वीडियो में हम लोगों ने, पिछले वाले वीडियो में हम लोगों ने जब user input देखा था तो हमने यूटिल को इंपोर्ट किया था क्योंकि हमने स्कैनर क्लास का यूज किया था जो यूटिल पैकेज में आता है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम BufferedReader class का ऑब्जेक्ट बनाएंगे, ठीक है। So buffered reader, buffered reader, buffered का बी कैपिटल, रीडर का आर कैपिटल, स्पेस नहीं होगा। देन एक वेरिएबल, आप कोई भी वेरिएबल ले सकते हो, मैं ले लेता हूं B R E, assign with new, और न्यू के बाद फिर हम लिखेंगे न्यू buffered reader, new buffered reader, और यहां पे हम न्यू बफर रीडर के अंदर पास कर देंगे। बफर रीडर के बाद हमारा पैरेंथेसिस ओपन क्लोज होगा न्यू बफर रीडर के बाद, और बफर रीडर के अंदर हम पास कर देंगे न्यू इनपुट स्ट्रीम रीडर, और फिर इनपुट स्ट्रीम रीडर के बाद पैरेंथेसिस ओपन क्लोज, और उसके अंदर हम पास करेंगे सिस्टम डॉट इन, राइट। तो अगर ये लाइन नहीं समझ में आई है कि इस लाइन में मैंने क्या किया है तो मैं फिर से एक्सप्लेन कर दे रहा हूं। मैं यहाँ पे न्यू इनपुट स्ट्रीम रीडर को अभी हटा दे रहा हूं, ठीक है। सो हमने यहाँ पे BufferedReader class को ऑब्जेक्ट किया, ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, buffer reader B R assign with new buffer reader, और फिर न्यू BufferedReader के अंदर हम क्या पास कर देंगे, इनपुट स्ट्रीम रीडर क्लास का ऑब्जेक्ट। तो उसके लिए हम क्या लिखेंगे, न्यू इनपुट स्ट्रीम रीडर, और फिर न्यू इनपुट स्ट्रीम रीडर के बाद न्यू इनपुट स्ट्रीम रीडर के बाद पैरेंथेसिस ओपन क्लोज, और उसके अंदर हम क्या पास करेंगे, सिस्टम डॉट इन। सो ये हमारी पूरी लाइन है, ठीक है। अगर हम चाहें तो इस लाइन को ब्रेक करके दो लाइन में भी लिख सकते हैं। कैसे, न्यू इनपुट स्ट्रीम रीडर को यहां से कट कर लो और यहां पे ऊपर हम input stream reader input stream reader एक वेरिएबल ले लो, मैं आईएसआर ले लेता हूं, इनपुट स्ट्रीम रीडर का short, assign with new input stream reader, और फिर उसमें सिस्टम डॉट इन पास कर देंगे। और अभी जो मैंने ऑब्जेक्ट बनाया न्यू इनपुट स्ट्रीम रीडर, इसको मैं स्टोर कहां कर रहा हूं, आईएसआर में, आईएसआर वेरिएबल में। तो यहां पे हम बफर रीडर के अंदर क्या पास कर देंगे, आईएसआर, ओके। बट ये दो लाइन लिखने की जगह इसको हम शॉर्ट में कैसे लिख सकते हैं, इस तरीके से, सीधे न्यू इनपुट स्ट्रीम रीडर को बफर रीडर के अंदर पास कर दो। अब दूसरी चीज ध्यान रखना कि जब भी तुम BufferedReader class का यूज करोगे तो मेन जो तुम्हारा मेथड है पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, उसके बाद एक लाइन ऐड करनी पड़ेगी, थ्रोज फिर space IO exception, throws IO exception. अब ये थ्रोज आईओ एक्सेप्शन का हम यूज क्यों करते हैं, एक्सेप्शन हैंडल करने के लिए, रन टाइम एरर हैंडल करने के लिए। इसके बारे में ज़्यादा डिटेल आगे जब मैं रन टाइम एरर पढ़ाऊंगा उसमें बताऊंगा। अभी के लिए बस इतना समझो कि जब भी तुम्हें BufferedReader class का ऑब्जेक्ट बनाना होगा, ये बफर रीडर का जब भी यूज करोगे तो जो तुम्हारा मेथड है उसके आगे क्या ऐड करोगे, थ्रोज आईओ एक्सेप्शन। ध्यान रखना इस चीज का, ठीक है। सो चलो हम यहाँ पे तीन तरह का, चार तरह का इनपुट लेके देखते हैं। इंटीजर टाइप का भी इनपुट लेंगे हम, उसके लिए एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल ले लेते हैं। हम डबल टाइप का भी इनपुट लेंगे तो उसके लिए डबल टाइप का वेरिएबल ले लेते हैं। फिर हम स्ट्रिंग टाइप का भी इनपुट लेंगे तो उसके लिए हम स्ट्रिंग टाइप का इनपुट ले लेते हैं, स्ट्रिंग एस टी आर। और फिर हम कैरेक्टर टाइप का भी इनपुट लेंगे तो उसके लिए हम कैरेक्टर टाइप का वेरिएबल ले लेते हैं सी एच। ओके, सो अब एक एक करके सारे इनपुट हम लेते हैं। तो सबसे पहले सो, सबसे पहले इंटीजर टाइप का इनपुट लेते हैं। एंड यहाँ पे एरर क्यों आ रहा है बफर रीडर में? ओके, BufferedReader की हमारी स्पेलिंग गलत है, B U double F E होगा, B U double F E R E D E R, ठीक है। ओके, सो अब हम पहले इंटीजर टाइप का इनपुट लेना है हमें, तो एक मैसेज प्रिंट कर देते हैं system dot out dot print L N और मैसेज दे देते हैं enter the integer, enter the integer. Integer मतलब क्या? बिना पॉइंट वाला नंबर। अगर ये डेटा टाइप नहीं पता और कैरेक्टर कांस्टेंट, स्ट्रिंग कांस्टेंट क्या होता है ये सब नहीं पता, तो जाके मेरा वीडियो देख सकते हो इस सीरीज के बाकी वीडियोस। अब इनपुट कैसे लेंगे, तो हम लिखेंगे एक्स असाइन विथ। अब यहां पे सपोज अगर बफर रीडर के बाद मैंने क्या वेरिएबल लिया है, बी आर ना, तो हम लिखेंगे B R dot read line, read line. But यहां पे एक प्रॉब्लम है, ये जो रीड लाइन मेथड है ये जो भी इनपुट लेगा वो स्ट्रिंग फॉर्म में इनपुट लेगा। यानी सपोज अगर तुमने एंटर किया फोर, तुमने फोर एंटर किया या फिर तुमने ट्वेंटी फाइव एंटर किया, तो जो हमारा रीड लाइन फंक्शन है वो ट्वेंटी फाइव को इंटीजर फॉर्मेट में नहीं जबकि स्ट्रिंग फॉर्मेट में रीड करेगा, यानी डबल कोटेशन में जो होता है, ठीक है। तो हमें इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा इंटीजर में। तो कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो उसके लिए मैंने फंक्शन बताया था ना, integer dot parse I N T. तो हम क्या करेंगे, पहले यहां पे लिखेंगे integer dot parse I N T, parse I N T का आई अपर केस में और पार्स I N T में स्पेस नहीं होगा, पैरेंथेसिस ओपन क्लोज। अब इसके अंदर हम लिखेंगे B R dot read line, ठीक है। तो जो भी रीड लाइन मेथड हमारा इनपुट लेगा, पार्स I N T उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर देगा। आई होप क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट हमें क्या करना है, डबल टाइप का इनपुट लेना है, तो एक और मैसेज दे देते हैं system dot out dot print L N enter the real number. So point वाले नंबर को हम रियल नंबर बोलते हैं, so enter the real number, right. ये हमारा हो गया। अब डबल टाइप का वेरिएबल क्या है, y, तो y असाइन विथ, फिर क्या लिखेंगे हम, अब जो B R dot read line input लेगा उसको डबल में कन्वर्ट करना है, तो हम लिखेंगे double dot parse double, parse double, और इसके अंदर हम फिर क्या पास कर देंगे, सेम चीज B R dot read line. तो यहां पे होगा क्या, रीड लाइन मेथड हमारा नंबर इनपुट लेगा। सपोज जब B R dot read line execute हुआ तो तुमने एंटर किया फिफ्टी सिक्स पॉइंट थर्टी सिक्स, ठीक है, तो यहां पे आ गया पार्स डबल को कितना मिला, fifty six point thirty six, but double quotation में मिला स्ट्रिंग के फॉर्म में, ठीक। बट हमें तो पॉइंट वाला नंबर चाहिए, तो पार्स डबल क्या करेगा, फिफ्टी सिक्स पॉइंट थर्टी सिक्स को नंबर में कन्वर्ट कर देगा स्ट्रिंग से। सो आई होप ये क्लियर हो गया होगा, राइट। अब नेक्स्ट देखते हैं हम स्ट्रिंग टाइप का इनपुट लेंगे, कैसे लेंगे, तो फिर मैसेज प्रिंट कर देते हैं system dot out dot print L N enter the string semicolon.
Sorry colon and then string type का हम इनपुट कैसे लेंगे, तो B R dot read line तो स्ट्रिंग ही रीड कर रहा है, तो यहाँ पे कुछ कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है। तो एस टी आर जो स्ट्रिंग टाइप का वेरिएबल है और simple B R dot read line, right, ये हो गया हमारा। नेक्स्ट कैरेक्टर टाइप का इनपुट कैसे लेंगे, तो हम लिखेंगे मैसेज पहले प्रिंट कर देते हैं, system dot out dot print L N enter the character, enter the character, और यहाँ पे इनपुट कैसे लेंगे हम, वेरिएबल हमने कैरेक्टर टाइप का क्या लिया है, सी एच, तो हम लिखेंगे सी एच असाइन विथ। अब इस बार देखो हम B R dot read line का यूज नहीं करेंगे, इस बार हम एक दूसरा मेथड यूज करेंगे जिसका नाम है रीड, सिर्फ read, B R dot read. अभी जो रीड है ये भी स्ट्रिंग टाइप का डेटा रीड करता है, ठीक है। तो अगर सपोज तुमने एक कैरेक्टर एंटर किया, जैसे तुमने एंटर किया ए, तो ए अगर डबल कोटेशन में है तो स्ट्रिंग कहलाएगा, और अगर सिंगल कोटेशन में है तो कैरेक्टर कहलाएगा। तो बी आर डॉट रीड क्या करेगा, तुम जो भी सिंगल कैरेक्टर एंटर करोगे उसको स्ट्रिंग के फॉर्म में रीड करेगा। तो हम उसे कैसे कन्वर्ट करेंगे कैरेक्टर में, तो हम बी आर डॉट रीड के पहले पैरेंथेसिस में, जिसको हम टाइप कास्ट ऑपरेटर भी बोलते हैं, हम लिख देंगे कैर। इसको हम एक्सप्लिसिट कन्वर्जन बोलते हैं। मैं अभी टाइप कन्वर्जन पे वीडियो आगे अपलोड करूंगा। अभी के लिए बस इतना ध्यान रखना, जब भी तुम्हें कैरेक्टर टाइप का इनपुट लेना होगा तो बी आर डॉट रीड का यूज करोगे और उसके पहले क्या लिख दोगे, पैरेंथेसिस में char. So I hope clear हो गया होगा कि हम हर तरह का डेटा किस तरीके से स्टोर करेंगे अपने प्रोग्राम में, राइट। अब इस प्रोग्राम को सेव कर लेते हैं और रन करके देखते हैं। सो, हम नीचे टर्मिनल में आते हैं, इसको मैं क्लियर कर लेता हूँ। सो, क्या लिखेंगे यहाँ पे, जावा सी, प्रोग्राम का नाम क्या है हमारा, A B C. So A B C dot Java, enter. I hopefully कोई एरर नहीं होना चाहिए। ओके, एरर नहीं है। अब जावा एंड then A B C. अगर नहीं पता प्रोग्राम को कैसे रन करते हैं, कहाँ मैं रन कर रहा हूँ, तो वीडियो जाके देख सकते हो। इस सीरीज का मैंने पूरा वीडियो अपलोड किया है। सो ये देखो, एंटर द इंटीजर मैंने किया 42, ठीक है। फिर एंटर द रियल नंबर मैंने किया 3.6, फिर एंटर द स्ट्रिंग तो मैंने किया है, देन एंटर द कैरेक्टर तो मैंने किया यू, ठीक है। ओके, मैंने प्रिंट नहीं किया इसलिए सब प्रिंट नहीं किया, तो सबको हम प्रिंट कर देते हैं, ठीक है। So system dot out dot print L N integer is, क्या है हमारा इंटीजर, प्लस किस वेरिएबल में है, एक्स में है ना, सो एक्स। फिर system dot out dot print L N, system dot out dot print L N और रियल नंबर इज, क्या है रियल नंबर हमारा, किसमें है, वाई में ना, तो वाई। देन नेक्स्ट कौन सा हमें प्रिंट करना है, so system dot out dot print L N, next है हमारा string, so string is plus S T R. Then next क्या हमें कैरेक्टर कांस्टेंट ना, तो system dot out dot print L N character is plus C H, ये हो गया। फिर से रन करते हैं हम, तो java c A B C dot Java, then Java A B C, तो एंटर द इंटीजर। ये मैसेज कहां से आया, enter the integer, line number 11 से, ठीक है। और फिर देखो उसके ठीक नीचे कर्सर दिख रहा है ना यहाँ पे, यानी यहाँ इनपुट मांग रहा है एंटर द इंटीजर के नीचे, यानी अभी कंप्यूटर किस लाइन पे रुका हुआ है, इस वाले लाइन पे, लाइन नंबर 12 पे। और अभी कौन सा मेथड काम कर रहा है, ये B R dot read line method, ठीक है। तो अब देखो होगा क्या, जैसे ही मैं नंबर एंटर करूंगा ना, सपोज मैंने 25 एंटर किया, तो यहाँ पे B R dot read line की जगह क्या आ जाएगा बैकग्राउंड में, जो तुम्हें दिख नहीं रहा है, 25, बट वो 25 डबल कोटेशन में होगा, स्ट्रिंग वाला। तो अब पार्स I N T क्या करेगा, उसको इंटीजर 25 में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। तो मैं इसको हटा देता हूं। अब देखो मैं एंटर करता हूं, एंटर, तो 25 इंटीजर में कन्वर्ट होकर एक्स में स्टोर हो गया। फिर अगले लाइन से क्या मैसेज आ गया, एंटर द रियल नंबर, फिर उसके नीचे फिर B R dot read line. तो अब मैं नंबर एंटर करता हूं 3.6, फिर एंटर द स्ट्रिंग, तो दिस इज स्ट्रिंग, मैं ऐसे एक सेंटेंस कर दे रहा हूँ, दिस इज स्ट्रिंग। फिर एंटर द कैरेक्टर, तो मैं एंड कैरेक्टर कोई भी एक सिंगल कैरेक्टर, तो मैं कर देता हूँ एम्परसेंड का साइन। अब एंटर करते हैं, देखो सारा हमारा प्रिंट कर दिया। Integer is 25, real number is 3.6, string is this is string, character is ampersand. So I hope clear हो गया होगा कि हम BufferedReader class का यूज करके user input कैसे लेंगे। तो फिर से एक बार ध्यान से देख लो, जब भी तुम्हें BufferedReader class से इनपुट लेना होगा तो आईओ पैकेज को ऐसे इंपोर्ट करोगे, import java dot I O dot asterisk, bufferedreader class को ऑब्जेक्ट बनाओगे इस तरीके से। इसमें हर चीज का ध्यान देना, कहाँ पे कौन सा लेटर अपर केस में है, कौन सा लोअर केस में। फिर इंटीजर टाइप का इनपुट लेने के लिए B R dot read line और integer parse I N T, double के लिए पार्स डबल, स्ट्रिंग के लिए B R dot read line, character के लिए बी आर डॉट रीड और उसके पहले कैर, ठीक है। सो आई होप इतनी चीजें बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video and do subscribe and like this video. Thank you.